Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज निफ्टी भागा है 2% और भाई स्पेशली दूसरे हाफ में तो आग लग गई थी। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले मार्केट के बारे में बात करेंगे और फिर उसके बाद बात करेंगे कि आपको क्या करना चाहिए करंट सिचुएशन में। तो आप देख सकते हैं कि फिर से वही छलावा दिया जा रहा है स्टिमुलस पैकेज का। स्टिमुलस पैकेज की बातें चल रही हैं। फाइनेंस मिनिस्टर जी ने कहा है the government would assess the need for the further economic measures as the situation evolves. As we go along we will see, we can not shut the doors. तो दोस्तों बस र्यूमर्स चल रही हैं। उन्होंने कहा है कि हम देखेंगे भाई, हम डोर्स को शट नहीं कर रहे हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि स्टिमुलस पैकेज नहीं आ सकता, जैसी भी जरूरत पड़ेगी हम वैसा करेंगे। और इसी के चक्कर में भाई मार्केट ने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है भागना। और आप देख सकते हैं कि भाई आज विक्स भी 10% से कम हो गया था। तो भाई ये सब चल रहा है मार्केट में। और दोस्तों थोड़ा सा मार्केट सेंटिमेंट भाई डॉक्टर रेड्डीज के quarter 4 के रिजल्ट्स ने सुधारा था, क्योंकि भाई इनके quarter 4 के रिजल्ट शानदार आए हैं। शानदार 76% का प्रॉफिट में उछाल आया है। इसकी मैंने एनालिसिस की वीडियो डाली है quarter 4 के रिजल्ट्स की, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, थोड़ी ही देर पहले डाली है। और दोस्तों कंसिस्टेंट बाइंग भाई फार्मा, FMCG और IT sector में देखी जा रही है, क्योंकि भाई फार्मा तो अभी स्ट्रॉन्ग चल रहा है और FMCG IT stock बहुत ही डिफेंसिव सेक्टर्स हैं, जिनको भाई अपना पैसा पार्क करना होता है, जिनको रिस्क नहीं लेना होता है, वो इन सेक्टर्स में इन्वेस्ट करते हैं। और भाई एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बैंकिंग और फाइनेंशियल सेक्टर में तो अंडर परफॉर्मेंस रहेगी, जिसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन दोस्तों हम तो बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स को मंदे रेटों पर उठा उठा के उनमें प्रॉफिट बुकिंग भी कर रहे हैं और भाई उन्हें एक्यूमुलेट भी कर रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिस्काउंट पर मिल रहे हैं। आज के इंडाइसिस देखें भाई तो Nifty 2% up, Nifty bank 2% up और सारे के सारे इंडाइसिस 2-2% अप थे आज। अगर सेक्टोरल इंडाइसिस देखें तो भाई निफ्टी ऑटो में 2% की बढ़ोतरी, इनमें क्योंकि भाई काफी ज्यादा गिरावट भी आई थी। IT sector flat सा रहा, PSU bank भी फ्लैट रहा और निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में 3% की बढ़ोतरी, फार्मा में 4% की बढ़ोतरी और भाई सारे सेक्टर्स आपको ग्रीन में दिखेंगे। अब भाई देखते हैं आज के टॉप गेनर्स कौन है। तो टॉप गेनर्स हैं भाई श्री सीमेंट 6%, M&M 6%, doctor Reddy's labs इतने शानदार रिजल्ट्स के बाद भाई 6% की बढ़ोतरी। और दोस्तों ये HDFC limited जिसको हमने भाई 1540 के आसपास लपका था, अभी एक दो दिन पहले ही जो लपका था, और भाई अब हो गया ये 1627। और दोस्तों आप लोगों में से कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमने इसको 1550 पे मिस कर दिया, अब ले लें क्या? दोस्तों आपको वो मिस नहीं करना चाहिए था, आपको लेवल्स इतना पहले से ही बता के रख रखे थे, तो भाई पता नहीं आपने फिर भी कैसे मिस कर दिया। अब दोस्तों आप ऑलरेडी इसमें 6-6% के प्रॉफिट में होंगे। अब चाहें तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, चाहे तो इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर लेना, आपको जैसा अच्छा लगे वैसा कर लेना। और चाहे तो भाई जब तक ये पैकेज की न्यूज़ चलती रहे तब तक इसको बढ़ने देना और फिर प्रॉफिट बुकिंग कर लेना। आयशर मोटर्स 5% भागा है, गेल 5% भागा है, BPCL 5% भागा है और UPL और ग्रासिम भी 4-4% भागे हैं। आज के टॉप लूजर्स देखेंगे तो भाई भारती इंफ्राटेल 8% की गिरावट। मैं आपको कब से कह रहा था इसमें आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए, बहुत ज़्यादा भाग गया है, कभी भी गिर सकता है। इंडसइंड बैंक के बारे में आप लोग रोज़ पूछते हो और मेरा रोज़ सेम ही आंसर रहता है कि भाई ये है हाई रिस्क हाई गेन, एक दिन भागता है एक दिन गिरता है, एक दिन भागता है एक दिन गिरता है। तो आपको इसमें जैसा अच्छा लगे वैसा कर सकते हैं। हीरो मोटोकॉर्प के ऑलरेडी आपको लेवल्स बता रखे हैं और आप उन लेवल्स को ध्यान में रख सकते हैं और भाई इसको मॉनिटर करते रह सकते हैं।
वेदांता में 1.5% की गिरावट दिखी। भारती एयरटेल कल बहुत ज्यादा भागा था, आज थोड़ा सा गिरा है। कोल इंडिया फ्लैट है, एशियन पेंट्स भी फ्लैट है और दोस्तों 1500 पे खड़ा है। ये मैंने आपको बताया था, इसका 1500 का भाई सपोर्ट है और इस सपोर्ट पे ये 2-3 दिन से मंडरा रहा है और हमने तो इसमें थोड़ी बहुत बाइंग भी कर ली है ऑलरेडी। अब और नीचे जाएगा तो और खरीदेंगे और अगर ऊपर जाएगा तो इसको होल्ड करेंगे और थोड़ी सी इसमें पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए प्रॉफिट बुकिंग भी करेंगे दोस्तों। तो आपको क्या करना है भाई, आपको स्टिमुलस पैकेज के झांसे में नहीं आना है, आपको स्टॉक्स को मंदे रेटों पे उठाते रहना है। जो जो मैंने लेवल्स बता रखे हैं उन पे आप उठाते रहिए और भाई जैसे ही आपको उसमें थोड़ा प्रॉफिट हो उसमें थोड़ी सी कीजिए प्रॉफिट बुकिंग और बाकियों को कीजिए होल्ड, और ऐसे कर करके आपकी पोजिशनल ट्रेडिंग और लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेशन भी होता रहेगा दोस्तों। तो भाई बस अच्छी सी वॉच लिस्ट बनाइए, उनके लेवल्स एक कागज पे कहीं लिख के रख लीजिए और अगर आपने अभी तक वॉच लिस्ट नहीं बनाई है तो वॉच लिस्ट वाले वो मेरे सारे वीडियोज आप देख सकते हैं और अपनी वॉच लिस्ट बना सकते हैं और उनके लेवल्स को कहीं लिख सकते हैं और जैसे ही वो लेवल्स आए उनको आप लपक सकते हैं दोस्तों। वैसे तो ऑलरेडी उन सारे स्टॉक्स के लेवल्स आ चुके हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching guys, I will see you next time.